हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome back to deepabhati vlog. Guys morning का टाइम हुआ है, हस्बैंड चले गए हैं, हम लोगों ने नाश्ता कर लिया है, दोनों जनों ने अपना किचन कर लिया है क्लीन, कर दिया है क्लीन। ये देखिए गाइस, अब दिखाती हूँ मैं आपको अपने रूम कि उनकी हालत क्या हो रखी है। सुबह के टाइम का ये हालत हो जाती है। और फ़ैन गंदे हो रखे हैं, ये मुझे क्लीन करते हैं। आप दिखाती हूँ मैं आपको दूसरा वाला रूम। ये देखिए सब कुछ अभी ऐसे ही पड़ा हुआ है। आ, वैसे मैं जब उठती हूँ तो कर देती हूँ, लेकिन आज मुझे ये फ़ैन साफ़ करने हैं, ये बेडशीट चेंज करनी है, इस वजह से आज मैंने नहीं किया था। और ये देखिए हॉल की कुछ इस तरीके की हालत है। केवल मैंने अभी किचन किया है कि किचन एक साइड में, क्योंकि किचन क्लीन है और बर्तन भी थोड़े से ही थे तो मैंने सारे क्लीन कर दिए हैं, प्लेटफॉर्म वगैरह सारा साफ़ कर दिया है। और साइड लगा दी थी मशीन, क्योंकि कपड़े ज़्यादा है, बेडशीट ज़्यादा है, डेली के कपड़े इतने नहीं हैं तो वो धुलते रहेंगे और कुछ मुझे पर्दे वगैरह भी धोने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं घर को समेटना।
आज मुझे अपनी दोनों बेडशीट और जितनी भी ओढ़ने वाली बेडशीट हैं इन सबको धोना है। तो सबसे पहले मैंने जो अपने कुशन कवर हैं और तकिए के कवर हैं उनको निकाल लिया है और कुछ सामान रख दिया है बाहर, क्योंकि अच्छे से मुझे deepcleaning करनी है घर की। काफ़ी टाइम हो गया था इस तरीके से नहीं हो रही थी और नीचे से तो होती रहती है लेकिन ऊपर की तरफ से नहीं हो पाती है, तो इसलिए चलिए कर लेते हैं आज अपने घर की deepcleaning. और इस गर्मी के मौसम में ना गाइस बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी आती है और आजकल ना बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी उड़ भी रही है, तो बहुत ज़्यादा अंदर आ जाती है। घर को देखिए पैक तो करके नहीं रख सकते हैं, खोलना भी पड़ता है, सब कुछ है। आप कितना भी उसको बंद रखें लेकिन फिर भी धूल मिट्टी तो उड़ती रहती है, जिसका की वजह से ना घर बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो चलिए मैंने ये जो मेरा सामान दीवार पे मैंने एक हैंग कर रखी है बॉटल, इसको भी अच्छे तरीके से क्लीन कर दिया है। अपनी घड़ी को कर दिया है क्लीन और ऊपर जो एक ट्यूबलाइट लगी हुई है इसको भी क्लीन कर दिया है, क्योंकि इसके ऊपर भी जो ऊपर वाला हिस्सा होता है ना इसमें भी बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी इकट्ठी हो जाती है। और अपने बेड का जो सिरहाना है उसको भी कर दिया है मैंने क्लीन। और अब कर देती हूँ अपना वाला फ़ैन भी क्लीन कर देती हूँ इसको अच्छे तरीके से। अभी ना ये बहुत जल्दी जल्दी गंदा हो जाता है और ये वाला बहुत जल्दी जल्दी साफ़ भी करती रहती हूँ क्योंकि चढ़ने में आसानी हो जाती है। और इसके बाद अपना ये जो साइड का टेबल है ना इसको भी क्लीन कर लेती हूँ। ये वैसे मैंने पहले क्लीन कर दिया था, लेकिन जब मैंने ऊपर से क्लीनिंग की ना फ़ैन की तो इसके ऊपर धूल मिट्टी आ गई थी। और अब इसके बाद अपनी बेडशीट हटाने के बाद अपनी ड्रेसिंग टेबल को साफ़ कर दिया है और अब बेडशीट हटा दी है मैंने और अब आ गई थी दूसरे रूम में और अचानक लाइट भी चली गई थी, तो करीबन 10 से 15 मिनट के लिए ही गई थी, शायद कुछ ट्रांसफार्म में काम हो रहा था उसकी वजह से लाइट चली गई थी। तो जो भी सामान है इसको भी मैं अच्छे तरीके से क्लीन कर दूँगी। और बेटा भी घर पर ही था तो वो भी थोड़ी सी हेल्प कर रहा था। मैंने कहा बेटा फटाफट फटाफट काम कर लेते हैं दोनों जने मिल कर के, उसके बाद फिर वो अपना काम करेगा, मतलब काम उसका यही है पढ़ाई करना। तो चलिए ऊपर का मैंने सारा डस्टिंग वगैरह सब कर दी थी, फ़ैन वगैरह सब साफ़ कर दिए थे। और अब इसकी भी बेडशीट को मुझे हटाना है, तो सबसे पहले मैं लगा लेती हूँ झाड़ू। जो ये गैलरी सी है ना, यहाँ तो गाइस डेली नहीं लग पाती कि कुछ ना कुछ रखा हुआ होता है, तो मैं एक दिन छोड़ के या दो दिन छोड़ करके झाड़ू उधर लगा देती हूँ। और झाड़ू लगाने के बाद अपनी जो बेडशीट है ना, इसकी जो चेंज करनी है इसको बिछा देती हूँ। और ये थोड़ी हल्की बेडशीट है ना, तो पीछे की तरफ मैं गिठा लगा देती हूँ, जिसकी वजह से ये खिसकती नहीं है और आसानी से वो आराम से बिछी रहती है, ज़्यादा इधर से उधर नहीं होती है। वैसे तो इसमें कोई नहीं सोता है, लेकिन कभी-कभार बेटा सो जाता है। दोनों बेडरूम मैंने साफ़ कर दिए हैं और एक बेडरूम में बिछा दी है बेडशीट, अभी दूसरे वाले बेडरूम में बिछाई नहीं है, तो उससे पहले एक लॉट मेरा धुल चुका है और अब ये डाल देती हूँ बेडशीट। क्योंकि गाइस बेडशीट तो बेड की जो बेडशीट थी वो दो ही थी, लेकिन सारी कम से कम 3 से 4 बेडशीट हैं जो ओढ़ने वाली हैं, तो इनको भी मैंने एक साथ ही डाल दिया है सभी को। इसके बाद आ गई थी मैं अपने वाले बेडरूम में, तो इसकी वाली बेडशीट जो है ना वो मैंने बिछाई नहीं थी, छोड़ दिया था इसको। और इसकी भी बेडशीट बिछाने के बाद करने हैं मुझे बाकी के काम, क्योंकि काफ़ी सारे काम हैं अभी हॉल में ना सबसे ज़्यादा काम है। तो अंदर तो मैंने दीवारें वगैरह नहीं साफ़ की थी क्योंकि जाले वगैरह नहीं थे, लेकिन मुझे बाहर की खिड़कियाँ वगैरह जितनी भी विंडो है ना सारी साफ़ करनी है। वैसे तो वो नीचे से होती रहती हैं, लेकिन ऊपर की साइड है ना उस पर हम डेली डेली ऊपर चढ़ के नहीं किया जाता है, वो कभी-कभी टाइम लगता है, हफ्ते 10 दिन में, 15 दिन में, महीने में ऐसे ही बारी आती है उसकी, तो वही क्लीन करनी है। और ये देखिए गाइस बाहर मेरा बेटा जो है वो फ़ैन साफ़ कर रहा है, क्योंकि वहाँ तक ना मेरा हाथ नहीं पहुँचता है, या तो फिर चेयर पे कुछ ना कुछ रख करके तब करना पड़ता है, लेकिन वो घर में था तो मैंने उससे हेल्प ले ली और उसने काम कर दिया। तब तक मैं भी जो ये बेडरूम की खिड़कियाँ हैं ना, विंडो है, इसको ऊपर की तरफ से साफ़ कर देती हूँ। तो पूरे की पूरी ही करूँगी अंदर बाहर की तरफ से, दोनों साइड से, पूरे घर में ही खिड़कियाँ साफ़ करनी है मुझे।
एक रूम की ख़त्म करने के बाद आ गई हूँ इस वाले रूम में, तो इसकी भी ऊपर की तरफ से कर देती हूँ। जो ये नीचे की दो विंडो है ना, ये तो हाथ आ जाता है, यहाँ तक तो हाथ पहुँच जाता है, लेकिन जो ऊपर वाला है ना उसमें हाथ नहीं पहुँचता है। उसके लिए कुछ ना कुछ किसी ना किसी चीज़ पर खड़ा ही होना पड़ता है, तभी हाथ पहुँच पाता है। तो अंदर की साइड से तो मैंने कर दी थी और अब कर देती हूँ बाहर की साइड से, क्योंकि इसमें ना धूल मिट्टी इतनी जल्दी जल्दी इकट्ठी हो जाती है और गर्मियों में ज़्यादा होती है, सर्दियों में इतनी ज़्यादा नहीं होती है क्योंकि फ़ैन वगैरह चलते हैं तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है। और जितना भी सामान फ्रिज के ऊपर रखा था वो मैंने अभी फ़िलहाल के लिए हटा दिया है और उसको भी ऊपर से क्लीन कर दिया है। इसी तरीके से दूसरी वाली भी क्लीन करनी है मुझे, मतलब जितना मैंने आपको जैसे बताया कि पूरे घर की ही विंडो क्लीन करनी है। और इस घर में ना गाइस बहुत ज़्यादा विंडो ही विंडो है। मैं अपने कपड़ों को डाल रही थी और यहाँ पर बेटे ने कर दिया था, कॉर्नर को भी अच्छे तरीके से क्लीन कर दिया था। और ये घर में था ना तो इसकी वजह से काम भी ना जल्दी ख़त्म हो गया था, नहीं तो मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता। और ये अब मुझे ये पर्दे हटाने हैं क्योंकि ये काफ़ी टाइम से धुले नहीं हैं और इस पे ये यहाँ पर है ना तो हाथ वगैरह सब ये सब साफ़ करते रहते हैं। और ये रॉड भी किचन के पास है ना तो इसके ऊपर जहाँ पर पर्दे नहीं आते हैं वहाँ से बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है। तो इस रॉड को भी मुझे क्लीन करना है और पर्दों को भी करना है। पहले तो मैंने सोचा था कि पर्दों को मैं मशीन में धोऊंगी, लेकिन मशीन में नहीं धोऊंगी क्योंकि इसके छल्ले वगैरह ना जो है ना वो ख़राब हो जाते हैं। मैंने बांध करके भी देखा है लेकिन उसमें भी ख़राब हो ही जाते हैं। तो इसकी जो गेट की चौखट वगैरह है ना इसको अच्छे तरीके से मैंने साफ़ कर दिया है और सारा काम हो चुका है। बेटे ने जो ये सोफ़े कवर हैं झाड़ करके बिछा दिए हैं और अब मैं कर देती हूँ अपने सेंटर टेबल को भी क्लीन। इतनी भीषण गर्मी में भी ना गाइस कुछ इस तरीके से ही मैं ध्यान रखती हूँ अपने घर की क्लीनिंग का। और क्लीनिंग होना चाहे गर्मी हो सर्दी हो, हमें करनी ही पड़ती है। और अपने घर के लिए भी अच्छा होता है, आप खुद के लिए भी अच्छा होता है, हाइजीन बना रहता है, घर साफ़ सुथरा होता है, देखने में भी अच्छा लगता है। तो इसी तरीके से क्लीन करती हूँ मैं अपने घर को। और ये कुछ पौधे थे तो इसका मुझे पानी चेंज करना है। एक पौधे में पानी डालना था जहाँ पर भी मैंने विंडो सॉरी विंडो नहीं इंडोर प्लांट लगा रखे हैं, उनका पानी चेंज करना था, पानी डालना था, वही काम किया। क्योंकि इसकी जो जड़ें होती है ना वो पानी में रखी रखी गलना शुरू हो जाती है। अगर आप इसको टाइम टू टाइम नहीं देखोगे तो हमारे पौधे ना ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि इनको भी केयर की ज़रूरत होती है।
लास्ट में रह गया था पोछा लगाना, तो अब मैं पोछा लगा लेती हूँ फटाफट दोनों बेडरूम में, हॉल में, क्योंकि पोछा ही रह गया था यहाँ का लास्ट काम। और जल्दी जल्दी पोछा लगा करके मुझे करना है बाथरूम का काम, क्योंकि बाथरूम में भी अभी काम है मुझे काफ़ी, जैसे मैट है, दरी है और मेरे उसके पर्दे हैं जो मैंने उतारे थे उनको मुझे क्लीन करना है। कपड़े तो मेरे धुल चुके थे और अभी कुछ कपड़े बाकी भी हैं जो मुझे सुखाने हैं, क्योंकि बाहर ना इतनी ज़्यादा जगह नहीं होती है। ये जो मैंने पर्दे वाली रॉड उतारी थी इसको भी क्लीन कर दिया है और बहुत अच्छे तरीके से ना हल्का सा सरफ लगाया और क्लीन हो गई थी, एकदम ना न्यू जैसी हो जाती है। और अब धो लेती हूँ अपने पर्दे, तो मैंने हाथ से ही धोए हैं, मशीन में नहीं धोए थे क्योंकि मशीन में ना पर्दे ख़राब हो जाते हैं। मैं ऐसे नहीं है, मैंने धोए भी हैं पहले भी, लेकिन फिर मैंने सोचा चलो हाथ से ही धो लेती हूँ, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। और दो डोर मैट भी थे जो मैं बिछाती हूँ डेली डेली, तो मैंने उसको चेंज कर लिया था, तो उसको धो करके डाल दूँगी क्योंकि दो दिन तो कम से कम उसे सूखने में लगते हैं। और डोर मैट वगैरह जो होते हैं ना वो मैं अपनी मशीन में नहीं धोती हूँ। और लगे हाथ मैंने अपनी जो ये झाड़ू है ना इसको भी धो दिया था। ये वाली झाड़ू जो है ना इसको हम हाथ से भी धो सकते हैं।
घर का सारा काम कर लिया है और मैं नहा करके आ गई हूँ और इसके बाद बनाऊँगी मैं खाना। और खाने में सिर्फ मुझे रोटी बनानी है, सिंपल रोटी, क्योंकि सब्ज़ी बनी रखी है। और आज बहुत अच्छा लग रहा है, क्लीन हो गया है बिल्कुल घर। वैसे तो मैं करती रहती हूँ, लेकिन जो ऊपर का हिस्सा है ना ये डेली डेली क्लीन नहीं होता है गाइस। देखिए नीचे नीचे का तो मैं डेली डस्टिंग करती रहती हूँ तो नीचे का इतना गंदा नहीं होता है, लेकिन ऊपर स्पेशल चढ़ना ये नहीं हो पाता है। तो आज ऊपर से भी ही क्लीन कर दिया है पूरा घर, बेडशीट चेंज कर दी है। तो चलिए अभी दिखाती हूँ उस क्लीन होने के बाद कैसा लगता है। ये है बेटे का रूम, तो ये कितना क्लीन हो गया है, नीट एंड क्लीन हो गया है। बेडशीट चेंज कर दी है मैंने। और मैंने ये जो है ना पफ जो है, पफिस जो है, ये मैंने इसके कवर चेंज नहीं किए हैं क्योंकि इस, ये यूज़ नहीं होते हैं तो गंदे भी नहीं होते हैं। खाली ये ऐसे ही रखे हुए हैं क्योंकि अभी मैं बाहर नहीं रखती हूँ इसको। तो चलिए दिखाती हूँ अपना वाला रूम। ये है हमारा बेडरूम और ये देखिएगा इस, ये थोड़ा सा आज मैंने एक ग्रीनरी, ग्रीनरी ऐड कर दी थी तो अच्छा लग रहा था, रखी हुई थी ये मैंने यूज़ कर ली। और ये देखिए बहुत सिंपल बेडशीट है, सिंपल तरीके से ही सब कुछ किया हुआ है और अच्छा लग रहा है, सब कुछ क्लीन हो गया है। ये कर दिया था मेरे बेटे ने, क्लीन कर दिया था, काफ़ी हेल्प की है उसने। और इसका मैंने ये कवर नहीं चेंज किया है क्योंकि ये मैंने अभी बिछाया था तो साफ़ था, मैंने चेंज नहीं किया है। मशीन का सारा काम ख़त्म हो चुका है। कुछ कपड़े मैंने हाथ से धोए हैं। और ये देखिएगा इस कपड़े मेरे अभी डले हुए हैं तो ये कपड़े यहाँ पर है। ये मैं डालूँगी अभी थोड़ी देर में, अभी वो उनमें बस थोड़ा सा कमी रह गई है सूखने के लिए, उसके बाद डालूँगी। और किचन मैंने सुबह ही क्लीन कर दिया था, जो मैंने आपको दिखा दिया था। तो आज बहुत अच्छे तरीके से क्लीन हो गया है। यहाँ के पर्दे मैंने धो दिए हैं, ये मैंने हाथ से धोए हैं।
अब करेंगे हम अपने लंच की तैयारी। तो ये आधा खरबूजा रखा हुआ था तो मैंने कहा चलो इसको पहले खा लेते हैं, जब तक मैं रोटियां बनाऊंगी इसको काट के दे दूंगी तो बेटा थोड़ा खा लेगा, क्योंकि उसको भूख लगने लगी थी। तो पहले इसको काट लेते हैं। और अब बना लेती हूँ रोटियाँ। तो रोटियाँ मुझे ज़्यादा नहीं बनानी है, तीन से चार रोटी बनानी है, क्योंकि सुबह की सब्ज़ी भी रखी हुई है, रोटी भी बनी रखी थी। तो अब तीन से चार ही रोटी बनेंगी और उसमें अच्छे तरीके से लगा दूँगी घी जो घर का बना हुआ है। तो चलिए आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो subscribe करें। Take care, bye bye.